Hello guys, welcome to my channel DAAWAT. तो चलिए आज मैं आप लोगों के लिए सभी का favourite Domino style choco lava cake लेकर आई हूँ। आज हम लोग ये केक बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी रेसिपी है और इसे देखते ही आपके भी मुंह में मेरे जैसा ही पानी आ गया होगा। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस, एकदम चॉकलेटी ये Domino style choco lava cake बनता है। बनाने में भी रेसिपी बहुत ही आसान है, हमेशा की तरह ही। चलिए फिर ये choco lava cake बस 10 मिनट के अंदर अंदर बनकर तैयार भी हो जाता है। एकदम सिंपल सी रेसिपी है। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइज मैंने यहाँ पर एक छोटे से पतीले में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब इसके ऊपर हम लोग एक दूसरा बॉल रख देंगे ताकि यहाँ पर हम लोग डबल बॉइलिंग मेथड का यूज़ कर रहे हैं। इस बॉल में मैंने 100 ग्राम डार्क कंपाउंड चॉकलेट डाल दिया है, 100 ग्राम्स। अब इसी में हम लोग डाल देते हैं यहाँ पर 1 टेबलस्पून घी। यहाँ पर आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं, 2 टेबलस्पून, लेकिन मेरे पास बटर ख़त्म हो गया था घर का, इसीलिए मैंने यहाँ पर 1 टेबलस्पून यहाँ पर घी डाल दिया है। आप चाहे तो 2 टेबलस्पून बटर भी डाल सकते हैं। देख सकते हैं गाइज, इसे अच्छी तरह से हम लोग मेल्ट होने देंगे। 2 से 3 मिनट के अंदर अंदर ही हमारा चॉकलेट है वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं इस तरह से ये पूरा मेल्ट हो चुका है। अब हम लोग इसमें लास्ट में ऐड कर देते हैं हाफ कप यानी कि 100 एम एल मिल्क। यहाँ पर आपको नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध इसमें ऐड कर देना है और इसे अच्छी तरह से अब आपको मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर जो आज का डोमिनो स्टाइल हमारा जो chocolate lava cake या choco lava cake बनने वाला है, उसकी जो अंदर की choco lava है वो इसी से ही बनती है। तो आज की ये थोड़ी सी अलग मेथड है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस सा एकदम डोमिनो स्टाइल इसका choco lava cake बनता है। चलिए इसे 2 मिनट तक हम लोग बस इस तरह से कुक करेंगे, ज़्यादा नहीं। और गैस की फ्लेम यहाँ पर अब मैं बंद कर देती हूँ गाइस। देख सकते हैं पूरा दूध इस चॉकलेट में अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। बहुत ज़्यादा देर तक इसे गैस के ऊपर नहीं रखना है। पूरी चॉकलेट और दूध अच्छी तरह से चॉकलेट मेल्ट होने के बाद और दूध मिक्स होने के बाद गैस की फ्लेम बंद करके हम लोग इसे नीचे उतार लेंगे और एकदम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। पूरा इसे हमें ठंडा होने देना है गाइस। और इसके ठंडा होने के बाद हम लोग इस चॉकलेट सिरप को इस बाउल में इस तरह से निकाल लेंगे। बिल्कुल भी ये गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे है। अब इसके ऊपर हम लोग रख देंगे एक छलनी और छलनी के ऊपर डाल देंगे हमारे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि आधा कप मैदा, आधा कप पिसी हुई चीनी या पाउडर शुगर और हाफ टी स्पून हमने इसमें बेकिंग पाउडर मिला दी है और बस 1 या 2 चुटकी हमने इसमें नमक भी मिला दिया है। इसके बाद हमें इस तरह से अच्छी तरह से इसे छान लेना है गाइस, देख सकते हैं। और ये सारी चीज़ें छानने के बाद हम लोग इसमें लास्ट में डाल देंगे 2 टेबलस्पून कोकोआ पाउडर।
तो यहाँ पर मैंने कोकोआ पाउडर भी इसमें डाल दी है, दो टेबल स्पून इसे भी हम लोग इसमें छान लेंगे इस तरह से। और ये जो हमारा चॉकलेट का या choco lava cake का बैटर तैयार हुआ है, इसे हमें एकदम लम्प फ्री रखना है, बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह इसमें नहीं रहनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। देख सकते हैं मैंने इसे हल्के हाथ से बस मिक्स कर दिया है और उसमें दूध वगैरह ऐड बिल्कुल भी करने की ज़रूरत नहीं है। जो हमने चोको सिरप बनाया था उसी से ही ये बैटर इस तरह से तैयार हो जाता है। इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं गाइस, इससे ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला ना ही बहुत ज़्यादा थिक या गाढ़ा होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने घर की जो स्टील की कटोरियाँ होती है वो ली है। आप चाहे तो किसी भी तरह का मोल्ड इस चॉकलेट केक को या लावा केक को बनाने के लिए ले सकते हैं। तो यहाँ पर चार कटोरियों में मैंने जो लावा केक का जो बैटर है वो पूरा इस तरह से डाल दिया है। आपको पूरा ऊपर तक नहीं भरना है, आधा ही आपको इसे फिल करना है। इसके बाद मैंने ये जो कढ़ाई है गाइस, इस तरह से ये जाली वाली प्लेट रखकर पाँच मिनट तक प्रीहीट करी है। देख सकते हैं लो फ्लेम पर ही इसके नीचे ना ही नमक, रेत वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, बस एक प्लेट रख दी है। और इसके ऊपर अब हम लोग रख देंगे ये चार कटोरियाँ या हमारी लावा केक की कटोरियाँ। इस तरह से हमें थोड़ा सा इसे दूर दूर तक रखना है, बीच में थोड़ा सा गैप, और इसके ऊपर ढक्कन रखकर अब हम लोग इसे 10 या मैक्सिमम 12 मिनट तक कुक कर लेंगे या बेक कर लेंगे। ढक्कन ऐसा रखिएगा, थोड़ा सा ऊपर केक फूलेगा तो ढक्कन को नहीं चिपकना चाहिएगा। पूरे 10 मिनट के बाद हमारा लावा केक यहाँ पर तैयार है। और ये जो कटोरी दिख रही है ना आपको थोड़ी सी ऊपर वाली, तो इसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा बैटर भर लिया था तो देखो नीचे आ गया है, इसीलिए थोड़ा सा आपको आधा ही आपको ये कटोरियाँ फिल करनी है, ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरनी है। तो नीचे हमने सारी ये कटोरियाँ उतार दी है। 10 मिनट के अंदर अंदर हमारा डोमिनो स्टाइल ये choco lava cake बनकर तैयार है गाइस। और इसके अंदर का लावा भी आपको दिखाती हूँ। इसे बहुत ज़्यादा नॉर्मल कपकेक्स की तरह आपको बेक नहीं करना है। देख सकते हैं गाइस हमारा एकदम यहाँ पर perfect Domino style choco lava cake तैयार है। तो ज़रूर जाइए इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान रेसिपी है। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक और हमारे DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। तो चलिए गाइज मिलते हैं इसी तरह की एक नई सी वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.